आज हम जो है पहाड़ी शैली संबंधी जो है महत्वपूर्ण पॉइंट कवर करने वाले हैं। एग्जामिनेशन में पहाड़ी शैली हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अंतर्गत बहुत सारी शैलियां हैं जो आती हैं, जैसे कि बसौली है, कांगड़ा है, गुलेर है, कुल्लू है, चंबा है, पुंछ है और गढ़वाल, कश्मीर एंड मंडी, सिख और जम्मू। ये पहाड़ी शैली से रिलेटेड है और ये एग्जामिनेशन में जो है इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और जो लोग फाइन आर्ट्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए खास पॉइंट है जिनको अवश्य जो ध्यान दें। इनमें मैं बताने वाला हूं, कुछ पॉइंट मैंने लिख के रखा है कि कौन कौन सा पॉइंट है जो कई बार एग्जामिनेशन में जो है घुमा फिरा कर जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मेन मेन पॉइंट को, ये ऐसे पॉइंट है जिसको आपको नोट कर लेना है, इसको ध्यान देना है। इसके अलावा और भी पॉइंट जानना है, लेकिन इन पॉइंटों को आपको ध्यान रखना है। तो बात करते हैं पहाड़ी शैली में जो सबसे पहला आता है बसौली। बसौली में जो मानकू हैं वो फेमस हैं। इनकी प्राचीन जो बुक है वो है गीत गोविंद है और मानकू जो है उस पर चित्रित किया है, उन्होंने चित्र बनाया है गीत गोविंद में। बसौली शैली जो है लावड़, वर्ल्ड लावड़ का मतलब होता है रंग सौंदर्य के लिए फेमस माना जाता है। इसकी स्थापना जो है भूपत पाल ने जो है 1635 में की थी और इसका जो स्वर्ण काल है वो कृपाल पाल के समय में रहा है। कांगड़ा शैली सबसे प्रमुख रही है, जिसमें प्रमुख जो कलाकार हैं परखू हैं और ये भावपूर्ण रेखांकन के लिए फेमस माना जाता है। और यहाँ पर मैंड कॉफ लिखा है तो पहाड़ी शैली की खोज में इनका विशेष योगदान है, जिसमें प्रमुख शैली है आपकी कांगड़ा। संसार चंद यहाँ की सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन है जो इनका स्वर्ण काल माना जाता है। सत्रह सौ पचहत्तर से लेकर 1823 का समय माना जाता है, जिस समय वो उन्होंने कांगड़ा शैली संबंधित महत्वपूर्ण पेंटिंग बनवाया है उन्होंने। अब आता है गुलेर। गुलेर की स्थापना जो है हरचंद ने किया था जो है कितना 1405 में। यहाँ का जो प्रमुख विषय है वो है राग, मतलब रामायण एंड महाभारत है और ये कोमल बारीक की रेखा के लिए फेमस माना जाता है। इसके अलावा जो है कुल्लू है। कुल्लू की स्थापना जो है 1775 में जो है की गई है। इसका जो प्रमुख विषय रहा वो रागमाला। इसका जो शासक थे इसके जो है जगतवीर थे, इसके प्रमुख चित्रकार थे भगवान। तो ये पॉइंट है जिनके अंतर्गत ये पॉइंट याद रखना है। चंपा शैली रुमालों के लिए फेमस मानी जाती है और रुमालों की जो समय है और इस जिसमें वर्ग, रुमालों में जो आकार का जो प्रयोग किया वर्ग, वर्ण, वर्ग हम समझते ही हैं, आयत का प्रयोग किया गया है। और सत्रह सौ बयासी से लेकर अठारह सौ अट्ठाईस तक का जो समय रहा है जिसमें रुमालों पर कलाकारी की गई है। चंपा में स्वर्ण काल रहा है, राजा चढ़त सिंह का रहा है। और इसमें एक रंग महल आता है। रंग महल जो इसमें जो है 100 पैनल पर जो है 134 जो है चित्र बनाए गए हैं और ये याद रखिएगा जी।
इसके अलावा जो है मेन पॉइंट हम आपको बताना चाहेंगे पूंछ। पूंछ में शैली में जो है इन चित्रों में जो है लंबी टोपी की विशेषता है जी। इसके बाद हम आते हैं आपका जो है जम्मू। जम्मू जो है खास तौर पे ध्यान, इसकी जो मैक्सिमम जो पेंटिंग है वो है बोस्टन संग्रहालय लंदन में रखी गई है। यहाँ की नैन सुख द्वारा जो है पहली और बार जो पेंटिंग प्रदर्शनी या पेंटिंग उन्होंने बनाया था वो सोहनी महिवाल था पेंटिंग जी। एंड यहाँ पर टाकरी लिपि जो है यूज की गई पेंटिंग के अंदर, ये याद रखिएगा जम्मू शैली में मैक्सिमम। एंड सिख शैली जिसके संरक्षक जो है महाराणा रणजीत सिंह हैं। एंड यहाँ का खास पॉइंट है कि यहाँ के पोर्ट्रेट आर्ट जो है ज़्यादा किया गया, पोर्ट्रेट बनाए गए हैं जिसके लिए फेमस है कपूर सिंह। इनकी फर्स्ट जो है ज़्यादातर पोर्ट्रेट जो है गोविंद सिंह से संबंधित बनाए गए हैं। एंड और भी शैली से बनी है, लेकिन मैक्सिमम जो सिख शैली वो पोर्ट्रेट के लिए जानी जाएगी। एंड मंडी शैली में हम ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, इसकी विशेषता है मुखमंडल और छोटा कद, मतलब भारी मुखमंडल मतलब बड़ा चेहरा और छोटा कद। यहाँ के Artist जो है भगवान जी, मतलब भगवान जो है। और इसके अलावा जो है मंडी शैली में जो का, यहाँ का लोक कलाओं में पाश्चात्य कलाओं का प्रयोग जो है यूज हुआ है, जिसमें three D dimension, three D perspective का इस्तेमाल 1846 से लेकर 1912 के बीच में भरपूर किया गया है मंडी शैली में। उसके बाद आती है गढ़वाल। गढ़वाल में इसकी मैक्सिमम जो पेंटिंग है भारत कला भवन में रखी गई है, भारत कला भवन वही आपका जो है बीएचयू वाला है। एंड यहाँ पर अधिकतर पेंटिंग जो है धार्मिक से संबंधित जो है बनाया गया है। यहाँ की स्त्रियों की मस्तक पर चंदन का टीके इनकी विशेष पहचान है, यह आप ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा जो है कश्मीर शैली में एक ऐसे Artist जो पहाड़ी शैली के हैं जिसमें जो है हंसराज और जो है मूर्तिकार और चित्रकार के रूप में फेमस है। यहाँ की पेंटिंग है जिनका नाम शालीवाहन पेंटिंग है, इसको याद रखिएगा। उसके अलावा जो है केशव, केशव दास जो है आ, और ये इनकी कृति जो है रसिक प्रिया, जिसमें 44 पेंटिंग जो है आ, बनाई गई है कश्मीर शैली संबंधित। तो ये रहा पॉइंट जो जिसको आपको ध्यान देना है। और ये जितनी भी पॉइंट है जिसमें कश्मीर, पुंछ, गढ़वाल एंड चंपा, मंडी, कुल्लू, गुलेर एंड सिख, कांगड़ा और बसोली, जम्मू और ये पहाड़ी, ये ऐसा पॉइंट है जिसको आप अपने एग्जामिनेशन के लिए ध्यान दीजिए और इसको नोट कर लीजिए। यदि आपने कोई पॉइंट मिस किया है तो दोबारा इस वीडियो को देखकर जो है इसको आप नोट आउट कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड जो है इनकी, इनकी पेंटिंगों पर विशेष ध्यान दीजिए। चाहे आप इस जितनी भी शैली है हमारी पेंटिंग की, उन शैलियों में पेंटिंग पर रिलेटेड जो है आपके एग्जामिनेशन में उससे रिलेटेड सवाल पूछता है। ओके, ऑल the best, अच्छे से तैयारी करिए।